C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-14 Sammiti, पृष्ठ 290। Prashnawali 14.2। 1। निम्नलिखित आकृतियों में से किन आकृतियों में एक से अधिक क्रम की Ghuran Sammiti है? यहाँ भाग ए से एफ तक छह अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं। आपको इनमें से एक से अधिक क्रम की Ghuran Sammiti वाली आकृतियों को पहचानना है। 2। प्रत्येक आकृति के Ghuran Sammiti का क्रम बताइए। यहाँ ए से एच तक आठ अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं, जिनमें एक्स का एक बिंदु अंकित है। आपको हर आकृति के Ghuran Sammiti का क्रम बताना है। 14.4 Raikhik Sammiti और Ghuran Sammiti. आप अभी तक अनेक आकारों और उनकी सममितियों को देखते आ रहे हैं। अब तक आपने यह समझ लिया होगा कि कुछ आकारों में केवल Raikhik Sammiti होती है, कुछ में केवल Ghuran Sammiti होती है तथा कुछ आकारों में रैखिक तथा घूर्णन दोनों प्रकार की सममितियां होती हैं। उदाहरणार्थ एक वर्ग के आकार को देखिए, आकृति 14.19। इसकी कितनी सममित रेखाएं हैं? क्या इसमें कोई Ghuran Sammiti है? यदि उत्तर हाँ है तो इस Ghuran Sammiti का क्रम क्या है, इसके बारे में सोचिए। आकृति 14.19 में हम अलग-अलग आठ सममित रेखाएं देख सकते हैं। एक वृत्त सबसे अधिक पूर्ण सममित आकृति है, क्योंकि इसको इसके केंद्र के परित किसी भी कोण पर घुमाकर वही आकृति प्राप्त की जा सकती है, अर्थात इसमें अपरिमित रूप से अनेक क्रम की Ghuran Sammiti है तथा साथ ही इसकी अपरिमित सममित रेखाएं हैं। वृत्त के किसी भी प्रतिरूप को देखिए, केंद्र से होकर जाने वाली प्रत्येक रेखा अर्थात प्रत्येक व्यास परावर्तन Sammiti की एक सममिति रेखा है तथा केंद्र के परित प्रत्येक कोण के लिए इसकी एक Ghuran Sammiti है। यहाँ कुछ वृत्तों के अलग-अलग आकार दर्शाए गए हैं।
पृष्ठ दो सौ इक्यानवे। इन्हें कीजिए। अंग्रेजी वर्णमाला के कुछ अक्षरों में अद्भुत एवं आकर्षक सममितीय संरचनाएँ यानी स्ट्रक्चर्स हैं। किन बड़े अक्षरों में केवल एक ही सममित रेखा है, जैसे ई? किन बड़े अक्षरों में क्रम दो की Ghuran Sammiti है, जैसे आई? उपरोक्त प्रकार से सोचते हुए आप निम्नलिखित सारणी को भरने में समर्थ हो पाएँगे। सारणी के स्तंभ हैं वर्णमाला का अक्षर, रैखिक Sammiti, सममित रेखाओं की संख्या, Ghuran सममित, Ghuran Sammiti का क्रम। Z नहीं, शून्य, हाँ, दो। S dash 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 dash. H हाँ, डैश, हाँ, डैश। ओ हाँ, डैश, हाँ, डैश। ई हाँ, dash dash dash. N dash dash, हाँ, dash. C dash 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 dash. Prashnawali 14.3। एक, किन्हीं दो आकृतियों के नाम बताइए जिनमें रैखिक Sammiti और क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti दोनों ही हों। दो, जहाँ संभव हो निम्नलिखित की एक रफ आकृति खींचिए। एक, एक त्रिभुज जिसमें रैखिक Sammiti और क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti दोनों ही हों। दो, एक त्रिभुज जिसमें केवल रैखिक Sammiti और क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti न हो। तीन, एक चतुर्भुज जिसमें क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti हो परंतु रैखिक Sammiti न हो। चार, एक चतुर्भुज जिसमें केवल रैखिक Sammiti हो और क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti न हो। तीन, यदि किसी आकृति की दो या अधिक सममित रेखाएँ हों तो क्या यह आवश्यक है कि उसमें क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti होगी?
चार, रिक्त स्थानों को भरिए। यहाँ एक सारणी दी गई है जिसके स्तंभ हैं आकार, वर्ग, आयत, समचतुर्भुज, समबाहु त्रिभुज, समषड्भुज, वृत्त, अर्धवृत्त। इन सभी आकारों के लिए हमें ये तीन चीजें बतानी हैं: Ghuran ka Kendra, Ghuran Sammiti का क्रम, Ghuran का कोण। अपने उत्तर रिक्त सारणी में भरिए। पृष्ठ दो सौ बानवे। पाँच, ऐसे चतुर्भुजों के नाम बताइए जिनमें Raikhik Sammiti और क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti दोनों ही हों। छह, किसी आकृति को उसके केंद्र के परित 60 डिग्री के कोण पर घुमाने पर वह उसकी प्रारंभिक स्थिति जैसी ही दिखाई देती है। इस आकृति के लिए ऐसे कौन से अन्य कोणों के लिए भी हो सकता है? सात, क्या हमें कोई ऐसी क्रम एक से अधिक की Ghuran Sammiti प्राप्त हो सकती है जिसके घूर्णन के कोण निम्नलिखित हों? एक, पैंतालीस डिग्री, दो, सत्रह डिग्री। हमने क्या चर्चा की? एक, एक आकृति में Raikhik Sammiti तब होती है जब कोई ऐसी रेखा प्राप्त की जा सके जिसके अनुदिश उस आकृति को मोड़ने पर उसके दोनों भाग परस्पर संपाती हो जाएं। दो, समबहुभुजों में बराबर भुजाएं और बराबर कोण होते हैं। उनकी अनेक अर्थात एक से अधिक सममित रेखाएं होती हैं। तीन, प्रत्येक समबहुभुज की उतनी ही सममित रेखाएं होती हैं जितनी उसकी भुजाएं होती हैं। समबहुभुज सममित रेखाओं की संख्या। समषड्भुज छह, समपंचभुज पाँच, वर्ग चार, समबाहु त्रिभुज तीन। चार, दर्पण परावर्तन से ऐसी Sammiti प्राप्त होती है जिसमें बाएं दाएं अभिमुखों का ध्यान रखना होता है। पाँच, घूर्णन में एक वस्तु को एक निश्चित बिंदु के परित घुमाया जाता है। यह निश्चित बिंदु Ghuran ka Kendra कहलाता है। जिस कोण पर वस्तु घूमती है उसे Ghuran का कोण कहते हैं। आधे या अर्ध चक्कर का अर्थ 180 डिग्री का घूर्णन है तथा एक चौथाई चक्कर का अर्थ 90 डिग्री का घूर्णन है। घूर्णन दक्षिणावर्त और वामावर्त दोनों ही दिशाओं में हो सकता है।
छह, यदि घूर्णन के बाद वस्तु स्थिति के अनुसार पहले जैसी ही दिखाई देती है तो हम कहते हैं कि उसमें Ghuran Sammiti है। सात, एक पूरे चक्कर यानी 360 डिग्री के में एक वस्तु जितनी बार स्थिति के अनुसार पहले जैसी ही दिखाई देती है, वह संख्या उस Ghuran Sammiti का क्रम कहलाती है। उदाहरणार्थ, एक वर्ग की Ghuran Sammiti का क्रम चार है तथा एक समबाहु त्रिभुज की Ghuran Sammiti का क्रम तीन है। आठ, कुछ आकारों में केवल एक ही Sammiti रेखा होती है, जैसे अक्षर ई। कुछ में केवल Ghuran Sammiti ही होती है, जैसे अक्षर एस, तथा कुछ में दोनों प्रकार की सममितियाँ होती हैं, जैसे अक्षर एच है। Sammiti का अध्ययन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका दैनिक जीवन में अधिकांशतः प्रयोग होता है तथा इससे भी अधिक महत्व इस कारण है कि यह हमें सुंदर एवं आकर्षक डिजाइन प्रदान कर सकती है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.